एक और वायरल वीडियो और एक और कंट्रोवर्सी अभी हाल फ़िलहाल में ही मेरा फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब के ऊपर एक और वीडियो काफ़ी वायरल हुआ और उसी के साथ आप में से हज़ारों लोगों के मुझे मैसेज प्राप्त हुए जो कह रहे हैं कि सर आप गलत बता रहे हैं, ऐसा नहीं है। तो चलिए आज सच्चाई के बारे में जानते हैं, पर उससे पहले उस वीडियो पर एक बार नज़र डाल लीजिए।
चीनी और दूध। अगर आपकी उम्र 30 साल से अधिक है तो आप इन दोनों चीज़ों का प्रयोग करना बंद कर दीजिए। मात्र 10 से 15 दिनों में आपको कमाल के लाभ अपने शरीर में दिखाई देना प्रारंभ हो जाएँगे।
अधिकतर लोगों ने चीनी को तो स्वीकार किया कि जी हाँ, चीनी का प्रयोग अच्छा नहीं होता है, पर दूध को लेकर बहुत से लोग इतना अधिक उत्तेजित हो गए कि काफ़ी उल्टा सीधा भी उन्होंने कमेंट्स के माध्यम से लिखा। मुझे दरअसल इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, पर वहाँ काफ़ी ऐसे लोग भी थे जो सच में इस बारे में विस्तार से जानना चाहते थे, तो उन्हीं के लिए आज का ये वीडियो मैं लेकर आया हूँ। पहले चीनी के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं, उसके पश्चात दूध के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि क्यों बढ़ती उम्र के साथ दूध का प्रयोग लाभदायक कम और हानिकारक अधिक होता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr.Robin और मैं संपूर्ण रूप से आयुर्वेद के माध्यम से लोगों की समस्याओं को दूर करने का प्रयास करता हूँ। मेरा क्लिनिक गुड़गांव में है। पहले चीनी के बारे में बात कर लेते हैं। चीनी का बहुत अधिक प्रयोग वजन को बढ़ाने का कार्य करता है, डायबिटीज़ की संभावना को बढ़ाता है, हार्ट और लीवर के लिए तो बहुत ही अधिक हानिकारक है। साथ ही साथ इसके कारण न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी होने के चांसेस बहुत अधिक हो जाते हैं, क्योंकि जो संतुष्टि चीनी से प्राप्त होती है उसके चलते अन्य पोषण युक्त खाद्य पदार्थों का सामान्य तौर पर उचित प्रकार से प्रयोग नहीं किया जाता है। साथ ही साथ जिन लोगों को हमेशा थकान बनी रहती है, जिन लोगों को छोटा-मोटा दर्द हमेशा बना रहता है, वो मात्र 30 से 40 दिन चीनी बंद करके देख ले, मुझे और कुछ कहने की आवश्यकता रहेगी ही नहीं। और एक विशेष बात और, बहुत सी रिसर्च ये भी दावा करती हैं कि चीनी के प्रयोग से ऐसा एनवायरनमेंट हमारी बॉडी में बनता है जो एसिडिक होता है और इसके चलते कैंसर जैसी बहुत सी अन्य खतरनाक समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। चलिए अब दूध के ऊपर आते हैं और इसीलिए आप यहाँ पर रुके हुए हैं। दूध जिसे अमृत का दूसरा रूप कहा जाता है, दूध जो किसी भी मनुष्य का पहला आहार होता है, पर मेरे अनुभव के आधार पर मैं यही बात कहना चाहूँगा, जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाए, विशेष तौर पर 30 साल से अधिक अगर आपकी उम्र है तो दूध का प्रयोग कम से कम करना चाहिए या फिर बंद कर दे, ज़्यादा बेहतर है। इसके पीछे के आधार के बारे में मैं आपको बतला देता हूँ। मुझे पता है कि दूध ना पीने से कैल्शियम की कमी हो सकती है और अन्य बहुत से पोषण जो दूध से प्राप्त होते हैं वो निश्चित तौर पर हमें नहीं प्राप्त हो पाएंगे, पर यकीन मानिए उनकी कमी दूसरी जगह से पूरी की जा सकती है। पर बढ़ती उम्र में जो कुछ लाभ आपको दूध से प्राप्त होंगे उससे कहीं अधिक नुकसान इसके चलते आपको झेलने पड़ेंगे। सबसे पहला, किसी भी जानवर से प्राप्त होने वाले खाद्य पदार्थ का प्रयोग चीनी की तरह ही एसिडिक एनवायरनमेंट हमारे शरीर में बनाता है, जिसके परिणाम स्वरूप कैंसर जैसी समस्याएं तो उत्पन्न हो ही सकती हैं, साथ ही साथ नींद अच्छे से नहीं आती, मन में घबराहट, बेचैनी बनी रहती है और साथ ही साथ स्किन और ब्लड से संबंधित समस्याएं भी इसके चलते आमतौर पर देखने को मिलती है। हिमाचल के एक काफ़ी नामी वैद्य हैं, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, वो विशेष तौर पर केवल कैंसर के मरीजों का इलाज करते हैं, पर अपने इलाज में वो दूध या दूध से बनी चीज़ों का परहेज ज़रूर बताते हैं। नंबर टू, डाइजेस्टिव सिस्टम पर बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट दूध का रहता है, ख़ास तौर पर बड़ी उम्र में। और एक कमाल की बात मैं आपको बताऊं, हमारे भारतवर्ष में 18 साल से अधिक उम्र के 60 या 70 प्रतिशत लोग थोड़ी या अधिक मात्रा में लैक्टोज के प्रति असहिष्णु हैं। लैक्टोज इंटॉलरेंस का आपने नाम सुना होगा, जी हाँ, मैं उसी की बात कर रहा हूँ। 60 से 70 प्रतिशत कोई छोटी जनसंख्या नहीं होती है। और आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं, मेरे पास प्रमुख तौर पर पाचन तंत्र से संबंधित समस्याओं के रोगी और मेल फीमेल इनफर्टिलिटी के रोगी सबसे अधिक आते हैं। और मैंने ये बात जो भी आपको कही है, कितनी बार ना जाने एक्सपीरियंस की है, मात्र इन दो चीज़ों का प्रयोग बंद कर देने से उनकी बहुत सी समस्याएं बहुत हद तक दूर हो जाती है। आप लोग सोच रहे होंगे कि मेल फीमेल इनफर्टिलिटी का पाचन तंत्र से क्या लेना देना, तो पाचन तंत्र से हर समस्या का लेना देना होता है। और अब भी जिन लोगों को मेरी बातों पर यकीन ना आ रहा हो, वो मात्र एक काम करके देखें। अगर आपकी उम्र 30 साल से अधिक है, आप केवल 15 दिनों के लिए दूध या दूध से बनी चीज़ों का इस्तेमाल बंद कर दीजिए। घी को छोड़कर, घी से कोई दिक्कत नहीं है, घी कोई भी प्रयोग कर सकता है। और फिर मुझे आप नीचे कमेंट में बताइएगा कि आपने क्या कुछ अपने शरीर में बदलाव अनुभव हुए। मुझे पता है कि अब भी आप में से बहुत से लोग ये कहेंगे कि हम पीते हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं होती। बहुत अच्छी बात है और ईश्वर से प्रार्थना मैं करूंगा कि भविष्य में भी आपको कोई परेशानी ना हो, परंतु मैं आपके साथ केवल अपना अनुभव साझा कर रहा हूँ, जो कुछ मैंने अपने इतने सालों के चिकित्सा कर्म के दौरान एकत्रित किया है। और एक छोटी सी बात कहना चाहूँगा, सरकार बार-बार कहती है कि रैश ड्राइविंग मत कीजिए, आपकी जान को खतरा हो सकता है। तो क्या हर बार रैश ड्राइविंग करने से लोग मर ही जाते हैं? नहीं ना, पर संभावना बहुत अधिक होती है और इसीलिए रैश ड्राइविंग ना करने की सलाह दी जाती है। अब आप वहाँ भी ये तर्क देना प्रारंभ कर दीजिए, हम तो आज तक रैश ड्राइविंग करते आए हैं, हम नहीं मरे, तो आप गलत कह रहे हैं। इसके अलावा आप में से बहुत से लोगों का ये सवाल था कि मैं एक तरफ तो दूध प्रयोग ना करने की सलाह देता हूँ और दूसरी तरफ दूध के बहुत से उपयोग भी बताता हूँ, बहुत से नुस्खों में इसका प्रयोग बताता हूँ। तो देखिए, एम्बुलेंस जब अपने मरीज़ को लेकर जाती है तो आमतौर पर वो रैश ड्राइविंग ही अधिक करते हैं और इसी तरह समस्या और रोगी के आधार पर दूध का प्रयोग करने की आवश्यकता भी हो सकती है। खैर छोड़िए, अब भी आपके मन में कोई सवाल हो तो मुझे नीचे कमेंट के माध्यम से अवश्य बताइएगा। साथ ही साथ ये वीडियो आपको कैसा लगा, मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। नमस्कार।